Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. Dear friends, ये आपकी EVS की क्लास है। यूपी टेट में जो क्वेश्चंस, अ, 2014 और 15 के, अ, एग्जाम में आए थे उन्हीं क्वेश्चंस का कलेक्शन है। ठीक है, इसमें शायद 15 क्वेश्चंस हमने डाले हैं। 2014 में जो पेपर हुआ था 23 फरवरी को, उसके क्वेश्चंस हैं, और कुछ क्वेश्चंस हैं जो 2013 में पेपर हुआ था उसके क्वेश्चंस हैं। ठीक है, और इस प्रकार से 30 क्वेश्चंस का कलेक्शन है EVS का। हम इन क्वेश्चंस को बहुत ही डीपली तरीके से डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए बने रहिए वीडियो में लास्ट तक। ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं। देखिए, चलिए शुरू करते हैं आज की ये UP TET CTET 2021 EVS पर्यावरण शिक्षा की क्लास। सो, सबसे पहले हमारे सामने क्वेश्चन है, कौन सा रसायन आम पकाने में प्रयोग होता है? आम पकाने के लिए किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? Calcium carbonate, calcium hydroxide, calcium carbide या फिर कैल्शियम क्लोराइड। जी फ्रेंड्स, थोड़ा फास्ट चलेंगे क्योंकि कुछ लोग कह रहे थे सर थोड़ा फास्ट पढ़ाइए। ठीक है, देखिए, आम या कोई भी फसल हो उसको पकाने के लिए कैल्शियम कार्बाइड, कैल्शियम कार्बाइड जिसको हम C A C A two, C A C A two के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, नामक रसायन का प्रयोग किया जाता है। और इस रसायन से एसिटिलीन गैस का उत्सर्जन होता है जो फल को पकाने में सहायक होती है। तो यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर है वो थर्ड वन है, कैल्शियम कार्बाइड। कैल्शियम कार्बाइड जिसको हम सी ए सी टू के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, चलिए सी ए सी टू जो नामक रसायन है उसका प्रयोग होता है और इस रसायन से एसिटिलीन गैस का उत्सर्जन होता है जो फसल को पकाने में सहायक होती है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सी बीमारी दूषित जल पीने से फैलती है? एड्स क्या दूषित जल फैल, पीने से, अ, फैलता है? जी नहीं। टाइफाइड देखते हैं, एनीमिया या टिटेनस। तो जहां तक ये तो बात आपको पता ही होगी कि टाइफाइड जो रोग है यह दूषित जल पीने से फैलता है। ठीक है, इसे हम जो है आंत ज्वर भी कहते हैं, आंत का बुखार भी कहा जाता है। ठीक है, और ये जो रोग है वो साल्मोनेला टाइफोसा नामक एक जीवाणु होता है। जीवाणु का नाम क्या है? साल्मोनेला टाइफोसा। ठीक है, साल्मोनेला टाइफोसा नामक जीवाणु होता है जो पानी में पाया जाता है, दूषित, उससे जल दूषित हो जाता है, उसको पीने से टाइफाइड रोग हो जाता है। ठीक है, इसे हम आंत ज्वर यानी कि आंत का बुखार भी कहते हैं। बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। क्वेश्चन 3 कहता है कौन सी ग्रीन हाउस गैस, इसमें से कौन सी ग्रीन ग्रीन हाउस गैस नहीं है? CO2 carbon dioxide, N two O nitrous oxide, CO cobalt, C H four methane.
देखिए, ग्रीन हाउस गैसें वे गैसें होती हैं जो पृथ्वी के ऊष्मीय तापमान को बढ़ाने में सहायक होती हैं। ठीक है, प्रमुख तीन ग्रीन हाउस गैसें हैं। यहाँ पे जब क्वेश्चन नहीं आ जाए तो थोड़ा आंखें खोल करके हमें आंसर करना होता है। ठीक है, यानी कि ध्यान से। प्रमुख ग्रीन हाउस गैसें हैं कौन कौन सी? एक तो CO2 है, ठीक है, CO2 प्रमुख जो ग्रीन हाउस गैसें हैं उसमें CO2 आ जाती है, ठीक है, नाइट्रस ऑक्साइड N2O आ जाती है, मीथेन CH4 आ जाती है, ठीक है, और एक क्लोरोफ्लोरोकार्बन होती है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड यानी कि CO, यहाँ पे ये कार्बन मोनोऑक्साइड है, CO ये ग्रीन हाउस गैस नहीं है। ग्रीन हाउस गैस हमारी कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रस ऑक्साइड है, मीथेन है, लेकिन CO नहीं पूछ रहा है ना, यहाँ पे नहीं पूछ रहा है, तो CO, CO यानी कि यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने, इनमें से कौन द्विबीजपत्री पौधा है? बांस, केला, गन्ना, सरसों। Which one is the right answer? देखिए इसमें से अगर हम द्विबीजपत्री पौधे की बात करें तो जो सरसों है यह द्विबीजपत्री पौधा है। ठीक है, वे फसलें जिनके बीज दो पत्ती वाले, ठीक है, होते हैं तो उन्हें हम द्विबीजपत्री पौधा कहते हैं। जैसे सरसों हो गया, अरहर हो गया, मटर हो गया, चना हो गया, ये सब इसमें आ जाते हैं। ठीक है, चलिए ओके, हमारे सामने नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सर्वाधिक उत्पादन पारिस्थितिकी तंत्र है? उष्णकटिबंधीय वर्षावन, टुंड्रा, सवाना, मरुस्थल। तो इसमें उष्णकटिबंधीय वर्षावन जो है वो सर्वाधिक उत्पादक परिस्थिति तंत्र है। कौन? उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। क्यों? क्योंकि इस प्रकार के वन विषुवत रेखा के आसपास पाए जाते हैं। ठीक है, और परिणाम स्वरूप जो है इस क्षेत्र में पर्याप्त वर्षा और पर्याप्त तापमान होने के कारण परिस्थिति तंत्र के उत्पादन के लिए आदर्श उत्पन्न हो जाती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सर्वाधिक उत्पादन पारिस्थितिक तंत्र हमारा उष्णकटिबंधीय वर्षावन हो जाएगा। Okay, now we have next question, कौन सा वायुमंडलीय प्रदूषण अम्लीय वर्षा का मुख्य कारक है? अम्लीय वर्षा वाला क्वेश्चन मैंने इससे पहले वाली जो क्लास दी थी उसमें भी हमने बताया था कि अम्लीय वर्षा का मुख्य कारक क्या है। देखिए ऑप्शन है हमारे सामने SO2, H2S, HCl, N2। तो अम्लीय वर्षा का मुख्य कारक जो है, जो मुख्य कारण है वो हमारा SO2 है। क्या है? SO2, जिसको हम सल्फर डाइऑक्साइड गैस के नाम से जानते हैं, जो उद्योगों और क्या कहें उसको वाहनों से उत्सर्जित होती है और वर्षा की बूंदों और जो ओस की बूंदें होती हैं उनके साथ मिलकर के अम्लीयता के गुण प्रदर्शित करती है। कौन? SO2। ठीक है, और इससे जो है फसलों और इमारतों को काफ़ी नुकसान होता है और हम लोगों के स्वास्थ्य पर भी इसका हानिकारक प्रभाव पड़ता है।
ओके, तो ये क्वेश्चन था हमारा, कौन सा वायुमंडलीय प्रदूषण अम्लीय वर्षा का मुख्य कारण है? SO2। ठीक है, बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है कि वायु दाब नापने वाला यंत्र किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, हम वायु दाब किससे मापते हैं? बैरोमीटर से, थर्मामीटर से, सिस्मोग्राफ से या फिर हाइड्रोमीटर से। वायु दाब मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? वायु दाब नापने के लिए हम बैरोमीटर का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? बैरोमीटर नामक यंत्र होता है, उसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, बैरोमीटर में वायुदाब मापने के लिए जो पारा है वो एच जी, जो पारा है वो एच जी नामक धातु का प्रयोग किया जाता है। और बैरोमीटर में पारे का नीचे गिरना, ठीक है, आंधी, आंधी वाला मौसम जो होता है उसको संकेत करता है कि आंधी आने वाली है। ठीक है, और जबकि जो थर्मामीटर है, इसकी बात करते हैं, जो थर्मामीटर है ये मानव शरीर का ताप मापता है, यानी कि फीवर वगैरह मापने में प्रयोग किया जाता है। अच्छा, सिस्मोग्राफ का प्रयोग कहाँ होता है? सिस्मोग्राफ का प्रयोग भूकंप की तीव्रता नापते हैं, इससे भूकंप की तीव्रता नापते हैं। ठीक है, और हाइग्रोमीटर, सॉरी यहाँ पे हाइग्रोमीटर होगा, हाइड्रो नहीं हाइग्रो, ये वायुमंडल की आर्द्रता मापता है। ठीक है, क्या? आर्द्रता। तो बात समझ में आ गई, बैरोमीटर वायुदाब मापने वाला यंत्र, थर्मामीटर वही बुखार चेक करने वाला, यानी कि तापमान जो है मानव शरीर का तापमान मापने के काम आता है। सिस्मोग्राफ भूकंप की तीव्रता मापता है और हाइग्रोमीटर वायुमंडल की आर्द्रता मापता है। ठीक है, तो यहाँ पे वायुदाब पूछा है तो बैरोमीटर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए थोड़ा डिस्कशन भी जरूरी है ना, ऐसे हम डायरेक्ट आंसर टिक करते चले जाएं तो उसमें मजा नहीं आएगा और शायद आपको भी उतनी बढ़िया क्लास नहीं लगेगी। डिस्कशन बहुत आवश्यक है, डिस्कशन के बगैर आप कैसे समझ पाएंगे कि दूसरे ऑप्शन गलत हैं। ठीक है, जहां जहां जरूरत है वहां हम डिस्कशन कर देंगे, बता देंगे। चलिए, बीटी कपास है क्या है? एक संकर पौधा है, एक ट्रांसजेनिक पौधा है, एक प्राकृतिक पौधा है, या फिर एक सेकेंड, ठीक, एक प्राकृतिक पौधा है या फिर एक औषधीय पौधा है। तो बीटी कपास जो है वो एक ट्रांसजेनिक पौधा है। बीटी कपास क्या है? एक ट्रांसजेनिक पौधा है। इस कपास के पौधों में बेसिलस थुरिजिनसिस जीवाणु की उपस्थिति होती है। कौन सा जीवाणु है? जीवाणु का नाम है बेसिलस थुरिजिनसिस। ठीक है, इस जीवाणु की उपस्थिति के कारण पौधों में कीटनाशक पैदा करने की क्षमता का विकास हो जाता है, जिससे हानिकारक कीटों से पौधों की सुरक्षा हो जाती है। ओके, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है कि पौधों में जल का अधिग्रहण किसके द्वारा होता है? जाइलम, फ्लोएम, कैम्बियम, पैलिसेड। तो पौधों में मिट्टी से जल का जो अवशोषण है और संचरण, वो जाइलम नामक ऊतक से होता है। किससे? जाइलम के द्वारा। किससे होता है? पौधों में जल का जो अधिग्रहण है, जो जल आता है, जल का जो अवशोषण है नीचे मिट्टी से, वो कहाँ से? जाइलम के द्वारा आता है। ठीक है, जाइलम क्या है? एक ऊतक होता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number ten. Question number ten कहता है कि कौन सा प्रथम साहित्य स्रोत है? प्रथम साहित्य स्रोत इसमें से कौन सा है? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद या फिर इसके बाद है नीचे हमारा Atharvaveda. Which one is the right answer in this question? तो अगर हम बात करें भारत का जो प्रथम साहित्य स्रोत है, प्रथम पूछ ले या प्राचीनतम पूछ ले, तो दोनों का आंसर ऋग्वेद हो जाएगा। प्रथम और प्राचीन कौन है? ऋग्वेद है। कौन है? ऋग्वेद। ठीक है, प्रथम पूछ ले या फिर प्राचीन पूछ ले, दोनों का आंसर कौन हो जाएगा? ऋग्वेद। ठीक है, इस ग्रंथ में इंद्र को सर्वश्रेष्ठ देवता माना गया है। इस, इस जो है वेद में, इस ग्रंथ में इंद्र को सर्वश्रेष्ठ देवता माना गया है। और ठीक है, इसमें दस मंडल और एक हजार अट्ठाईस सूक्त हैं। ठीक है, कितने? इसमें दस मंडल हैं और एक हजार अट्ठाईस सूक्त हैं ऋग्वेद में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number eleven. Question number eleven क्या कहता है? अलेवन नंबर क्वेश्चन कहता है कि पर्यावरण अध्ययन में शैक्षणिक भ्रमण, यानी कि पर्यावरण अध्ययन करने के लिए जो बच्चों को घुमाने के लिए ले जाया जाता है, उसका मूल उद्देश्य क्या होता है? बच्चों की ऊर्जा को विकसित करना होता है कि भाई पर्यावरण अध्ययन बच्चों को कराना है तो उससे रिलेटेड कुछ चीज़ें बाहर वातावरण में बच्चों को दिखानी है, तो घुमाने ले जा रहे हैं तो उससे बच्चों का ऊर्जा का विकास होगा, छात्रों के लिए एक प्रत्यक्ष अनुभव हो जाएगा, समाजीकरण को बढ़ावा दिया जाएगा या फिर टीम भावना को बढ़ावा दिया जाएगा। डियर फ्रेंड्स, हम पर्यावरण पढ़ा रहे हैं, बच्चों को पर्यावरण के बारे में दिखाना है, समझाना है, उनको जो चीज़ हम बताते हैं वो सामने दिखाना है। ठीक है, तो उसके लिए क्या करेंगे? क्या उससे ऊर्जा का विकास करेंगे बाहर ले जा करके? ऐसा तो नहीं है कि हम बाहर ले जाएंगे बच्चों को ऊर्जा का विकास कराने के लिए, ठीक है, वो तो घर पे भी एक्सरसाइज करके कर सकते हैं। हाँ, ये बात है कि बच्चों को जो भी कुछ हम क्लास में बताते हैं पर्यावरण के बारे में, वो हम उसको बाहर घुमा करके दिखा सकते हैं, उनका वो प्रत्यक्ष अनुभव हो जाएगा। ठीक है, समाज में थोड़ा, समाज से तो समाजीकरण को बढ़ावा थोड़ा देने के लिए जा रहे हैं ना, तो उसमें टीम भावना बढ़ेगी। ठीक है, इससे क्या होगा, पर्यावरण अध्ययन में जो शैक्षणिक भ्रमण होता है उसका मूल उद्देश्य होता है छात्रों के लिए प्रत्यक्ष अनुभव कराना। ठीक है, चलिए question number twelve, I think कि आपको समझ आ रहा होगा।
सतत और व्यापक मूल्यांकन, सॉरी सतत क्या हो गया, सतत और व्यापक मूल्यांकन क्यों आवश्यक है? सतत और व्यापक मूल्यांकन क्यों आवश्यक है? देखिए क्वेश्चन को दिमाग में रखिएगा, हम ऑप्शन ऊपर ला रहे हैं। सतत और व्यापक मूल्यांकन क्यों आवश्यक है? देखिए, शिक्षार्थियों ने कितना नहीं सीखा है ये जानने के लिए कि शिक्षार्थियों ने कितना नहीं सीखा है, या फिर सतत और व्यापक मूल्यांकन इसलिए आवश्यक है कि शिक्षार्थी की प्रगति निरंतर ना बनाए रखने के लिए, शिक्षार्थी की प्रगति निरंतर ना बनी रहे, ये कौन सी बात हुई? ठीक है, निरंतर मूल्यांकन होते रहने से शिक्षार्थियों में परीक्षा का अनावश्यक भय नहीं होता है। तो अगर हम लगातार तरीके से कंटिन्यू मूल्यांकन चलता रहेगा तो उससे क्या होगा, शिक्षार्थियों में परीक्षा का अनावश्यक भय नहीं होता है। चलो और आगे देखते हैं क्या है ऑप्शन एक, परीक्षा प्रणाली को महत्व देने हेतु। तो ये भी कोई बात नहीं हुई कि हम परीक्षा प्रणाली को महत्व देंगे। सतत और व्यापक मूल्यांकन के लिए उसका जो आ, क्यों आवश्यक है, उससे यह होता है कि निरंतर मूल्यांकन होते रहने से शिक्षार्थियों में परीक्षा का अनावश्यक भय नहीं होता है। भाई आप कंटिन्यू मूल्यांकन कर रहे हैं, जांच रहे हैं बच्चा कहाँ पे गलती कर रहा है, वहाँ पे उसको समझा रहे हैं, उसकी कमियों को दूर कर रहे हैं, उसकी त्रुटियों को दूर कर रहे हैं, तो बच्चा जाहिर सी बात है कि मजबूत बनेगा। फिर आप कभी भी परीक्षा ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, okay, third one is the right answer. Question number thirteen, चुनकर चरने, सॉरी क्या लिखा है, अच्छा, चरने वाले पशु वनस्पति को कैसे बदलते हैं? चरने वाले पशु वनस्पति को कैसे बदलते हैं? बीज प्रकरण द्वारा, परपरागण द्वारा, चुन करके चलना, या फिर नेक्स्ट है रोग फैला करके। चरने वाले पशु वनस्पति को कैसे बदलते हैं? तो घास चरने वाले जो पशु हैं वो जो है कि सभी वनस्पतियों को समान रूप से नहीं चरते हैं, बल्कि कुछ ही ऐसे पौधे होते हैं, वनस्पतियां होती हैं जिनको वो अधिक खाते हैं, जिससे वे वनस्पतियां क्या होता है कि धीरे-धीरे गायब ही हो जाती हैं, धीरे-धीरे नष्ट हो जाती हैं और उनके स्थान पर अन्य वनस्पतियां उगाती हैं। तो यहाँ पे हम जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा चुन करके चरना। ठीक है, कैसे बदलते हैं? चुन करके चरने से। ठीक है, ओके। क्वेश्चन नंबर 14, देखिए ये क्वेश्चन हैं हमारे 23 फरवरी 2014 को पेपर हुआ था, उसके क्वेश्चन हैं। देखिए, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? भारत में जो हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है, ये तो आपको क्वेश्चन, जनरल क्वेश्चन आपको पता ही होना चाहिए। ठीक है, तो भारत में स्थित हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन है? केटू। कौन है? केटू है, है ना, जिसको हम गॉडविन ऑस्टिन भी कहते हैं। यहाँ पे केटू की जगह, माउंट केटू की जगह गॉडविन ऑस्टिन भी लिखा हो सकता था, ये चोटी जम्मू कश्मीर के कराकोरम श्रेणी में स्थित है। ये जो चोटी है कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर के कराकोरम श्रेणी में स्थित है। इस चोटी की ऊंचाई 8611 मीटर है। कितनी है? 8611 मीटर। ओके, और क्या कहें, विश्व की जो सबसे ऊंची पर्वत चोटी है वो एवरेस्ट है। सबसे ऊंची पर्वत चोटी एवरेस्ट है, जो हिमालय की ही एक चोटी है। ठीक है, और वो नेपाल में स्थित है। उसकी ऊंचाई कितनी है? 8848 मीटर। ओके, चलिए इतना क्लियर हो गया। हिमालय की सबसे ऊंची चोटी पूछ रहा है माउंट केटू, जिसको हम गॉडविन ऑस्टिन भी कहेंगे। ऊंचाई इसकी 8611 मीटर। क्वेश्चन नंबर 15 क्वेश्चन है, दो ऑप्शन है, दो नीचे हैं, अभी दिखा देंगे आपको। प्राथमिक स्तर पर शिक्षण की खेल विधि आधारित है। प्राथमिक स्तर पर शिक्षण की जो खेल विधि है वो किस पर आधारित है? विकास के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर, शिक्षण के समाजशास्त्रीय सिद्धांत पर, नीचे के ऑप्शन दो देखते हैं, या फिर शारीरिक शिक्षा कार्यक्रम के सिद्धांत पर, शिक्षण विधि के सिद्धांत पर। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या था हमारा? प्राथमिक स्तर पर शिक्षण की खेल विधि, प्राथमिक स्तर पर शिक्षण की खेल विधि किस पर आधारित है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है शिक्षण विधि के सिद्धांत पर। क्या है? शिक्षण विधि के सिद्धांत पर। प्राथमिक स्तर पर शिक्षण की खेल विधि शिक्षण के सिद्धांतों पर आधारित होती है। इसका मुख्य उद्देश्य छात्रों को स्वाभाविक रूप से उनकी रुचि के अनुसार शिक्षा देना होता है। ठीक है, बच्चा जिस चीज में इंटरेस्ट ले रहा है, जो वो पढ़ना चाह रहा है, उन्हीं के अकॉर्डिंग हम उनको शिक्षा दें। ठीक है, उनकी रुचि के अनुसार शिक्षा देना ही क्या है हमारा खेल विधि शिक्षण के सिद्धांतों पर यह आधारित है। ओके, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने, वायुमंडल की सबसे निचली परत का क्या नाम है? वायुमंडल की जो सबसे निचली परत है उसका क्या नाम है? समताप मंडल, ओजोन मंडल, आयन मंडल या फिर क्षोभ मंडल। तो जो वायुमंडल की सबसे निचली परत है उसको हम क्षोभ मंडल कहते हैं। क्या कहते हैं? क्षोभ मंडल। ठीक है, क्या कहते हैं इसको? क्षोभ मंडल कहा जाता है, जो कि वायुमंडल की सबसे निचली परत है। ओके, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि विटामिन सी की कमी से होने वाली बीमारी का क्या नाम है? विटामिन सी की कमी से होने वाली बीमारी आपको पता ही होगा, स्कर्वी है। ठीक है, क्या है? स्कर्वी। शरीर में विटामिन सी की कमी से स्कर्वी नामक रोग हो जाता है। होता क्या है कि इसमें मसूड़ों से खून आने लगता है और जख्म जो है वो जल्दी नहीं भरते हैं। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। जो विटामिन सी है उसका अगर रासायनिक नाम की बात करें तो उसका रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। यह खट्टे पदार्थों में पाया जाता है और आंवले में सबसे ज़्यादा विटामिन सी पाया जाता है। ठीक है, ओके, चलिए Question number eighteen, question eighteen कहता है भारत की प्रथम महिला आईपीएस अफसर कौन है? भारत की फर्स्ट महिला जो है आईपीएस कौन है? प्रतिभा पाटिल, पद्मजा नायडू, किरण बेदी, हंसा मेहता। तो भारत की जो प्रथम महिला आईपीएस हैं वो किरण बेदी हैं। कौन है? किरण बेदी, ठीक है। और अगर पूछ ले कि किस बैच की है तो उन्नीस सौ बहत्तर बैच की बैच की हैं ये, ठीक है। और अगर प्रेजेंट टाइम में बात करें तो प्रेजेंट टाइम में जो किरण बेदी हैं वो पौंडीचेरी की राज्यपाल हैं, ठीक है। इस समय ये पौंडीचेरी जो है वहाँ की राज्यपाल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा आग्नेय चट्टान का उदाहरण है? आग्नेय चट्टान का उदाहरण कौन है? आग्नेय चट्टान का उदाहरण, आग्नेय चट्टान का उदाहरण कौन है? बेसाल्ट। बेसाल्ट जो है वो आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। आग्नेय चट्टानों का निर्माण ज्वालामुखी के निकलने वाले लावा के जमा होने से होता है। जो आग्नेय चट्टानें हैं इनका निर्माण ज्वालामुखी से निकलने वाले लावा के जमा हो जाने से होता है, ठीक है। इन चट्टानों में खनिज पदार्थों की अधिकता होती है और इस चट्टान में अगर बात करें तो जैसे ग्रेनाइट हो गया, बेसाल्ट हो गया, पैर और पैगमेटाइट हो गया, ये सब इसके उदाहरण में आ जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन। देखिए, पृथ्वी के वातावरण की किस सतह में ओजोन परत पाई जाती है? पृथ्वी के वातावरण की किस सतह में ओजोन परत पाई जाती है? देखिए जो ओजोन परत है, ओजोन परत हमारी उसका जो विस्तार है वो स्ट्रेटोस्फीयर में पाया जाता है। कहाँ? स्ट्रेटोस्फीयर, जिसको हम समताप मंडल भी कहते हैं, ठीक है। ओजोन परत समताप मंडल जो है इसके निचले हिस्से में होती है और ये परत जो है वो सूर्य से जो आने वाली पराबैंगनी किरणें होती हैं उनसे हमारी रक्षा करती है, बचाती है, ठीक है। तो ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number twenty one, thirty question है, सिख धर्म के संस्थापक कौन हैं? देखिए डिस्कशन भी जरूरी है, तभी तो क्लास लंबा हो जाता है। सिख धर्म के संस्थापक कौन है? गुरु तेग बहादुर, गुरु गोविंद सिंह, गुरु अर्जुन देव और Guru Nanak Dev. Which one is the right answer in this question? तो यहाँ पे जो सिख धर्म के संस्थापक हैं वो गुरु नानक देव जी हैं। कौन है? गुरु नानक देव जी ने सिख धर्म की स्थापना की थी। गुरु नानक देव का जन्म पंजाब के तलवंडी नामक स्थान पर चौदह सौ उनहत्तर में हुआ था, ठीक है। पंजाब के तलवंडी नामक स्थान पर हुआ था चौदह सौ उनहत्तर में, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भूकंप की तीव्रता किससे मापते हैं भाई? भूकंप की तीव्रता नापने का यंत्र कौन सा है? फिजियोग्राफ है, सिस्मोग्राफ है, कार्डियोग्राफ है, बैरोग्राफ है, कौन सा है इसमें से? तो भूकंप की तीव्रता मापने के लिए हम सिस्मोग्राफ का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? सिस्मोग्राफ का, ठीक है। और सिस्मोग्राफ यंत्र में रिक्टर पैमाना लगा होता है। क्या, कौन सा? रिक्टर पैमाना भी लगा होता है।
दक्षिणी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन किस दिन होता है? 21 मार्च, 21 जून, 23 सितंबर, 22 दिसंबर। तो यहाँ पे दक्षिणी गोलार्ध का जो सबसे लंबा दिन है वो हमारा 22 दिसंबर को होता है। 22 दिसंबर को दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है, क्योंकि इस तारीख को जो सूर्य का प्रकाश है वो मकर रेखा पर लंबवत पड़ता है और ये घटना मकर संक्रांति कहलाती है। ओके, ठीक है। सत्यार्थ प्रकाश के लेखक का नाम क्या है? सत्यार्थ प्रकाश के लेखक कौन हैं? स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद, राजा राममोहन राय या फिर मदन मोहन मालवीय। सत्यार्थ प्रकाश के लेखक स्वामी दयानंद सरस्वती थे। कौन थे? स्वामी दयानंद सरस्वती थे। स्वामी दयानंद सरस्वती ने 1875 ईस्वी को बंबई में आर्य समाज की स्थापना की थी। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? आर्य समाज की स्थापना भी स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। कब की थी? 1875 में की थी। ठीक है, और इनका अगर बात करें, इनका प्रसिद्ध वाक्य क्या था? इनका प्रसिद्ध, इनकी जो प्रसिद्ध लाइन थी वो थी वेदों की ओर लौटो। क्वेश्चन भी आ सकता है कि वेदों की ओर लौटो किसने कहा? स्वामी दयानंद सरस्वती ने कहा। आर्य समाज की स्थापना किसने की? स्वामी दयानंद सरस्वती ने की। कब की? 1875 में की। सत्यार्थ प्रताप, सत्यार्थ प्रकाश के लेखक कौन है? स्वामी दयानंद सरस्वती हैं। चार क्वेश्चन यहाँ से कंप्लीट हुए, इसीलिए डिस्कशन जरूरी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बिहू भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है? बिहू भैया भारत के असम राज्य का लोक नृत्य है। किसका? असम राज्य का लोक नृत्य है बिहू। ठीक है, बिहू जो है भारत के असम राज्य का लोक नृत्य है। खाद्य श्रृंखला के परस्पर समूह को क्या कहा जाता है? खाद्य श्रृंखला के परस्पर समूह को खाद्य जाल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? खाद्य जाल कहा जाता है। इस श्रृंखला में कारक एक सीधी कड़ी के रूप में नहीं जुड़े होते, बल्कि सभी एक दूसरे से परस्पर संबंधित होते हैं। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 27। देखिए क्वेश्चन 27 कहता है कि वायरस संक्रमण से होने वाला रोग, वायरस संक्रमण से होने वाला रोग कौन सा है? सॉरी, एक जस्ट मोमेंट। टाइफाइड है, कालरा है, जुकाम है, मलेरिया है। वायरस संक्रमण से कौन सा रोग होता है? देखिए जो हमारा जुकाम है, कोल्ड जिसको हम कहते हैं, ये वायरस से होने वाला संक्रमण है। जबकि अगर टाइफाइड है, जो हमारा टाइफाइड है, कालरा है, मलेरिया है, ये सब दूषित जल से होते हैं रोग। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। वायुमंडल की सबसे ठंडी परत कौन सी है? वायुमंडल की सबसे ठंडी परत की बात करें तो वो मध्य मंडल है। क्या है? मध्य मंडल। ओके, मध्य मंडल को इंग्लिश में मीसोस्फीयर कहते हैं। ये वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है क्योंकि मध्यमंडल तक वायुमंडल का तापमान गिरता है और मध्यमंडल के बाद वायुमंडल का ताप बढ़ने लगता है। ठीक है, और मध्यमंडल के मध्य सीमा पर तापमान गिरकर के माइनस एट्टी डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है, इसलिए परत ठंडी होती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, आज के, आज का सेकंड लास्ट है। डियर फ्रेंड्स, कमेंट बॉक्स में मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अपनी राय जरूर दे करके जाएं कि वीडियो आपको कैसा लगा और अपना सुझाव जरूर दें, कितना बेनिफिट हुआ, कितना समझ में आया। निम्नलिखित में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस है? और ये भी बताइए कि मैं डिस्कशन इतना करूं या, या और भी कम कर दें डिस्कशन। ठीक है, क्वेश्चन को जितना मैं समझा रहा हूं क्या इससे भी कम समझाएं या ठीक, ठीक है, जो भी है वो ठीक चल रहा है, आप बता करके जाएं। कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस है? तो ग्रीन हाउस गैसें वे गैसें होती हैं जो पृथ्वी के तापमान को बढ़ाने में सहायता करती हैं। और अब ग्रीन हाउस जो प्रमुख ग्रीन हाउस गैस है वो है मीथेन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रस ऑक्साइड है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो गई जिसको हम सी एफ सी कहते हैं। तो यहाँ पे जो आपका, अ, राइट आंसर हो जाएगा वो मीथेन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मीथेन। ठीक है, चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ तिहत्तर में, उन्नीस सौ बयासी में, उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ छियानवे में। डियर फ्रेंड्स, बाघों की घटती हुई संख्या को रोकने के लिए और बाघों को बचाने के लिए भारत सरकार के द्वारा एक अप्रैल 1973 को, कब? 1 अप्रैल 1973 को प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी। ठीक है, और इस प्रोजेक्ट की शुरुआत Jim Corbett National Park Uttarakhand से की गई थी। अगर पूछ लिया जाए कि प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कहाँ से हुई, प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत Jim Corbett National Park Uttarakhand से की गई थी। ठीक है my dear friends, बस आज की क्लास, अ, कंप्लीट होती है और आपसे रिक्वेस्ट है कि अपना कमेंट जरूर छोड़ करके जाएं, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और बाकी नेक्स्ट क्लास आपको बहुत जल्दी मिलेगी। Thank you.